हलो फ्रेंज, क्रेटिव सर्टा चैनल में सभी फ्रेंज का बहुत-बहुत स्वागत है फ्रेंज, आज के वीडियो में आप एक सुन्दर सी तोरण बनाना सेखेंगी जो बहुत ही सिंपल है और देखने में बहुत ही सुन्दर है तो चलिए इसको हम बनाते हैं फ्रेंज, इस टिकी का वीडियो हमने पहले ही अपलोड कर दिया है अगर आप नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक हम दे दे रहे हैं आप वहां से इसका वीडियो देख सकते हैं या तो आप तुरन देखना चाहते हैं तो आई बटन को क्लिक करके तुरन इस वीडियो को देख सकते हैं तो इसमें देखिए हमने रेट करके ये बाडर बनाते हैं इसमें हमने तीन टिक की जोड़ा है इस तुरन को बनाने के लिए इसमें हमने टोटल बार टिक की बनाया है तो चलिए इसको हम जोड के दिखाते हैं है कि तो सबसे पहले देखिए रेट कलरकर में धागा लिया और यहां से देखिए कुरुषय को डाले ना है अब पहले तो हम यहां पर नोट लगा लेंगे इसको अच्छे से नोट लगा लें ताकि ये खूले अब इसके अंदर हम सिंग Da princes बनाेंगे तो एक तो हमने बना लिया है बंद करते हुए अब यहां पर दिखिये दूसरा सिंगल कुर्षए वनने बनाया यह दो और फंदे में इसको में सिंगल कुरूशे बनाती हुए जाना है तो यहाँ पे देखिए तीन सिंगल कुरूशे हमने बना है और यह देखिए चार पात छे साथ और यह देखिए आठ तो यहाँ पे देखिए बीच में देत रभी टीतल कुरूशे जो बना है एक सिंगल कar ले ситу कर लेना है इसके पिए प्रेम सिंगल कुरूशे बना बना लेना है तो कि एक rated हम सिंगल कुरूशे बना यह दूसरी पर आठ सिंगर कुषिया बना लेंगे और तो यह देखिए लास्ट का इस तरह के से बंद करना है और यहां पर देखिए जो वाइति कलर का है इसके फंदे में से हम धागे को निकालके और इसके आगे फिर हम single crochet बना रहे हैं तो देखिए इसमें एक single crochet हमने बनाया फिर आगे देखिए दो single crochet हर फंदे में से हम धागे को निकाल के single crochet बना रहे हैं तो 3, 4, 5, 6, 7, और ये देखिए 8 और पिर इस़री पन्दे में है यहां पर लाग किसको बंद कर देंगे इसमें देखेंगे दो सिंगर कुछिअ बना लेना 46 में दो चैन फिर आगए देखिए जो बना रहे तो यहां पर देखिए इन दोनों में हम सिंगल कुछ से बनाते हुए इस बार्डर को बना आगे इसी तरह किस बना लेंगी तो देखिए हमने यह चारों बार्डर बना लिया है अब यहां पर हमने दूसरी टिक की लिया है इसका देखिए बार्डर बनाते हुए इस टिक की का जो फर्स्ट वाले टिक की है इसमें हम जोडते हुए इसको बनाएंगे तो आप पर हम नोट लगा ले रहे हैं अब देखिए इसके फंदे में से हम धागे को निकालके सिंगल कुष्या बनाना है आप पर तो जैसे फर्स्ट वाले में हमने आट सिंगल कुष्या बनाया है उसी तरीके से हम इसमें भी आट सिंगल कुष्या बना लेंगे हर फंदे में से इसमें देखिए हमने आट सिंगल कुष्या बना लिया है अब इसके आगे एक चैन हम बनाएंगे अब जो फर्स्ट वाले हमने टिक्की का बाडर बनाया है अब इसमें हम इसको जोड़ेंगे तो आप पर देखिए इस तरीके से में लेना है और यहाँ पर बीच में देखिए जो दो चैन हमने बनाया था इसमें कुष्या को डाल लेना है इस तरीके से अब यहाँ से देखिए हम धागे को निकालेंगे इसके अंदर से इसमें एक चैन बना लेंगे अब देखिए यहाँ पर इसी के फंदे में यहाँ से कुरूश्या को डाल लेना है और धागे को निकालके और सिंगल कुरूश्या बना लेना है यह देखिए इस तरीके से अब फिर आगे देखिए हर फंदे में से हम धागे को निकालके और सिंगल कुरूश्या बनाएंगे तो यहाँ पर देखिए लाश्ट का है इसको देखिए धागे को निकाल के इस तरके से हम बंद कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए बीच में हमने इसको जोड़ दिया है दोनों टिक की अब देखिए वाइट कलर में यहाँ से धागे को निकाल के सिंगल कुरुषिया बना लेना है हर फंदे में से हम सिंगल कुर्षिया बनाएंगे इसके अंदर आठ सिंगल कुर्षिया बना लेना है तो इसमें देखिए आठ सिंगल कुर्षिया बना के एक चैन बना लिया है अब यहाँ पे इसको हम जोड़ेंगे तो बीच में देखिए दो चैन है जो इसे में कुरुषय को डालना है यहां से देखिए हम धागे को निकालेंगे एक चैन करके अब इसको देखिए इसे में फिर हम इसे के फंदे में सिंगल कुरुषय बना लेना है अब फिर आगे देखिए हम सिंगल कुर्षिया बनाएंगे इसके अंदर हमें आठ सिंगल कुर्षिया बना लेना है तो आप पर देखिए दोनों साइट का हमने जोड़ दिया है अब जैसे देखिए हमने बाडर ये बनाया है सेम उसे ही इन दोनों में आगे बाडर हम बना लेंगे तो देखिए हमने इसको जोड़ती हुए बाडर हमने बना लिया है अब इसके आगे हम तीसरी टिक्की इसमें जोड़ेंगे तो देखिए हम इस टिक्की को यह हमने बाडर आठ सिंगर कुशेश में हमने बना लिया है अब इसको हम जोड़ेंगे तो हाँ पर देखिए एक चैन हम बना ले रहे हैं तो यहाँ पर देखिए हमने औरेंज कलर का यह जो डिजाइन है एक ही साइड यह पड़ रहा है कि इसको हमें बीज से जोड़ना है तो यहां से देखिए कुछय को डालेंगे इसके अंदर से और फिर यहां से देखिए हम धागे को निकाल के और एक पहले चैन बनाएंगे अब देखे है इसे फनで में फिर उसी वाले फन studies में से हमें सिंगल कुर्षय बना लेना है अब इसके आगे देखिए हर फंदे में से हम धागे को निकालके आप सिंगल कुर्षया बनाती हुए नीचे की साइड जाएंगे इसके अंदर हम आठ सिंगल कुर्षया बना ले रहे हैं तो आगे इस तरीके से देखिए इन दुनों में हम बाडर बना लेंगे तो यहां तक देखिए हमने यह बना लिया है बाडर अब इसको हम जोड़ेंगे पहले तो यहां पर एक चैन बना ले रहे हैं अब देखिए जो दो हमने चैन बना था इसके अंदर कुर्षया को डालके यहां से धागे को निकालेंगे और एक चैन बना लेंगे अब देखिए फिर इसी वेले फंदे में से फिर हम धागे को निकाल के सिंगल कुरूशिया बना ले रहे हैं देखिए यह हमने यहाँ पे बंद कर दिया है इसको फिर आगे हम आठ सिंगल कुरूशिया बना लेंगी तो देखिए इसी तरीके से यहाँ पे हमने इसको जोल लिया है और बार्डर भी हम आगे बना ले रहे हैं तो देखिए हमने यह तीनों टिक्किया जोल लिया है बार्डर बनाते हुए तो आगे देखिए हमने एक टिकी और चोड़ा है तो बीच में देखिए हमने एक में औरेंज कलर का बीच में डिजाइन रखा है और इसमें देखिए हमने वाइट कलर का डिजाइन बीच में रखा है तो यहाँ पे देखी हमने दो color का यह layer हमने बनाया है तो एक layer में 20 धागे हैं और यहाँ पे center पे हमने इसको बान लिया है इसकी लंबाई 49 inch है तो जैसे हम चोटी बनाते हैं सेम उसे ही इसको बनाना है एकदम चोटी की तरह दोनों देखी धागे से हम बारी-बारी से बना रहे हैं इस तरह का पट्टी बहुती सिंपल, बहुती इजी होता है इसे हर कोई बना शकता है तो बहुती आसान है इसको बनाना तो देखिए बीच में हमारा दोनों कलर से डिजाइन बन रहा है तो देखिए इसी तरीके से इसको पूरा बना लेंगे आगे तक तो देखिए इसको उमने एप बना लिया है यह देखिए दोनों कलर हमारा बहुती सुन्दर है चोटी डिजाइन बना है और यहाँ पर देखिए हमने नोट लगा लिया है और धागे को कट कर दिया है बराबर और इसकी लंबाई 35 पिंच है तो बहुती जल्दी यह पट्टी बन के त्यार हो जाता है बहुती आसान है तो चलिए इसमें हम टिक्की जोड़ते है तो यहाँ पर देखिए हमने टिक्की ले लिया है और एकदम किनारे से इसको हम लगाएंगे तो सुई धागे की मदद से हम इसको सिल लेंगे यहाँ पर देखिए हम नोट लगा ले रहे हैं अधागे को हम कट कर देंगे तो आगे दूसरा भी हम इसी तरीके से जोड़ लेंगे जैसे हमने फर्स्ट वाला जोड़ा है तो देखिए हमने इसमें चार डियाने से पट्टी में लगा लिये हैं अब इसमें देखिए यह जलरी में बना लेना है तो एक जलरी में देखिए हमने चार कलर का जलरी बना के बड़ी साइज का जलरी हमने बनाया है तो इसको देखिए बनाने के लिए पहले था हम उंगली में इस तरीके से देखिए 11 राउंड लपेट लेंगे और धागे को कट कर देना है यहाँ पर एक छोटा धागा लेके बीच में हम इसको नोट लगा लेंगे यहाँ पर देखिए इस तरीके से में नोट लगा लेना है बीच में अब इसको बराबर कर ले रहे हैं अब यहाँ पर देखिए यह अलो कलर का अमने धागा ले लिया है इसको इस तरीके से हम बांद देंगे यहाँ पर देखिए नोट लगा लेंगे अब धागे को कट करके हम बराबर कर लेंगे पहले तो देखिए बीच में धागे को में कट कर देना इस तरीके से अब सभी धागों को इस तरीके से हम फिर से काटेंगे ताकि एक बराबर धागा हो जाए तो आप देखिए एक बराबर मारा धागा हो गया है अब देखिए हमने इसी तरीके से जलर हमने बनाया है तो इसमें हमने color change किया है और इन सभी में हमने color नहीं change किया है यह उपर रहेगा तो यहाँ पर देखिए सुई धागे की मदद से इसको पहले तो यहाँ पर नोट लगा लेंगे तो फर्स्ट वाइल जलरी देखिए तयार है दूसरी जलरी हम इसमें लगाएंगे तो इस तरीके से देखिए में धागे को फैला लेना है और यहाँ से हम सुई को डालेंगे यह बीच में देखिए हमें इस तरीके से धागे को निकाल लेना है यहांसे धागे को अराम से खीचेंगे तक कि यह धागा जो है मारा फसे न तो देखिए दूसरी जलरी भी मारा इसमें लग गया है अब हम तीसरी जलरी लगाएंगे तो यहां पर देखिए बीच में इस तरीके से में फैला लेना है धागे को और सुई को यहांसे डाल की निक तो देखिए तीसरी भी जलरी मारी लग गई है अब लाश्ट का है इसको हम लगा लेंगे तो इसको देखिए फ़ला लेना है पहले और यहां से सुई को डालेना है और धागे को अराम से इसको खीचेंगे ताकि यह धागा जो है हमारा फसे ना तो देखिए चोथी भी जलरी मारी लग गई तो बहुत ही खुपसूरत जलरी बना है अब इसको हम देखिए तोरन में लगाएंगे तो यह देखिए जो टिक्की है बीच में जो दो चैन हम ने बना था इसी के अंदर हम इसको सील लेंगे यहां पर देखिए गांट लगा देंगे और उल्टा साइट करके देखिए मैं यहां पर नोट लगा ले रहे हैं और धागे को थोड़ा साम इस तरीके से फसाते वे उपर की साइट कर देंगे और धागे को कट कर देंगे तो देखिए एक जलेरी हमने लगा लिया है तोरन में अब दूसरी जलेरी जो है देखिए नीचे की साइड हम लगाएंगे यहां पर इसी तरीके से में यहां पर भी लगा लेंगे तो फ्रेंस तोरन बनके हमारा कम्प्लीट हो गया है वीडियो अच्छा लगा हो फ्रेंस तो वीडियो को लाइक कर दें लाइक करने के साथ चैनल को भी सस्क्राइब कर लें इसी तरह का वीडियो देखने के लिए बिल आइकन को भी आन कर दें ताकि जब भी मैं को वीडियो डालूँ सबसे पहले आप देख सकें तो फ्रेंस फिर मिलती हूँ नेडियान के साथ थैंक यू